Hello students, let's start the second part of the seventh chapter, The Open Window. Okay, तो हम सेकंड पार्ट स्टार्ट करते हैं। इससे पहली वीडियो में हम सेवन चैप्टर का फर्स्ट पार्ट कर चुके हैं, तो आज हम सेकंड चैप्टर स्टार्ट करते हैं। She broke off with a little shudder. She broke off, वह शांत हो गया, वह शांत हो गई, विद अ लिटिल शडर, थोड़ी कपकपी से, थोड़ी उसने थोड़ी कपकपी के साथ बोलना बंद कर दिया। It was a relief to Framton, ये फ्रेमटन के लिए आराम की बात थी। When the aunt bustled into the room, when जब द एंट उसकी चाची, बस्टल्ड तेजी से आई, इनटू द रूम कमरे में, with a whirl of apologies for being late in making her appearance. Whirl of apologise बहुत माफ़ियाँ मांगते हुए, अनेक माफ़ियाँ मांगते हुए, फॉर बीइंग लेट देर से आने के लिए, इन हर अपीयरेंस अपनी उपस्थिति में, उपस्थिति में विलंब करने के लिए। जब चाची तेजी से और अपनी उपस्थिति में विलंब करने के लिए अनेक माफ़ियाँ मांगते हुए कमरे में आई। I hope Vera has been amusing you, she said. उसने कहा कि मुझे उम्मीद है कि बेरा ने तुम्हारा मनोरंजन किया होगा या कर रही होगी। She has been very interesting, said Framton. Frampton ने कहा वह बहुत ही रुचिकर है। I hope you don't mind the open window, said Mrs Sappleton. Sappleton ने कहा कि मुझे उम्मीद है कि तुम इसने इस खुली तुम इस खुली खिड़की पर ध्यान नहीं दोगे। ब्रिस्कली तेजी के साथ उसने कहा। My husband and brothers will be home directly from shooting, कि मेरे पति और मेरा भाई सीधे शिकार करने के बाद घर आएँगे। And they always come in this way, और वे हमेशा इसी रास्ते से आते हैं। They have been out for snipe in the marshes today. They have been out for snipe means चोरी से गोली चलाएँगे, इन द मार्सेस दलदल में, टुडे आज, आज वे दलदल में छिपकर गोली चलाने गए हैं। सो इसलिए they will make a fine mess over my poor carpets, इसलिए वे मेरे इस कालीन को, कारपेट्स मीन्स कालीन को खराब कर देंगे। So like you man man folk, जैसे कि आप आदमी लोग करते हैं, मैन फोल्क आदमी लोग। इजंट it, क्या यह सही नहीं है या ऐसा नहीं है।
She rattled on cheerfully about the shooting and the scarcity of birds. She rattled on cheerfully, वह शिकार करने तथा पक्षियों के अभाव के विषय में तथा शीत ऋतु के बत्तखों के बारे में प्रसन्नता से बोलना बताना जारी रखा। The Frampton it was purely horrible. Frampton purely एकदम हॉरिबल था, भयानक था। ये सब फ्रैम्पटन के लिए भयानक था। He made a desperate but only partially successful effort to turn the talk on to a less ghastly topic. He made a desperate, उसने निराशा से, बट ओनली केवल, पार्शियलिटी कि उसने निराशा दिखाते हुए ये इस विषय को दूर हटने के लिए एक निराशाजनक किंतु आंशिक रूप से सफल इफोर्ट किया, प्रयास किया, टू टर्न टॉक इस बात को घुमाने का या दूसरी साइड ले जाने का। He was conscious that his hostess was giving him only a fragment of her attention. यह वह इस बात से सचेत था या उस बात का उसको पता था कि उसकी मेज़बान यानी होस्टेस जो मेज़बान है जिसके यहाँ वो आया है उसे केवल अपने ध्यान का एक अंश ही दे रही थी, यानी उस पर अपना पूरा ध्यान नहीं दे रही थी, अटेंशन ध्यान नहीं दे रही थी। And her eyes were constantly staring past him to the open window, और उसकी आँखें जो थी वो लगातार उस खुली खिड़की पर लगी हुई थी। एंड the loan beyond, और उसके पीछे जो लोन था उसमें। It was certainly an unfortunate coincidence that he should have paid his visit on this tragic anniversary. तथा यह निश्चित रूप से एक दुर्भाग्यपूर्ण संयोग था, एक दुर्भाग्यपूर्ण अनफॉर्चुनेटली कोइंसिडेंट संयोग था कि उसने इस दुर्घटना की दुखांत वर्षगांठ पर उससे मुलाकात की। ट्रेजिक एनिवर्सरी, दुखांत वर्षगांठ पर उससे उसने मुलाकात की। The doctors agree in ordering me complete rest an absence of mental excitement and avoidance of anything in the nature of violent physical exercise. The doctors announced Frampton. Frampton ने अनाउंस्ड किया या घोषणा की या उसे बताया कि डॉक्टर ने मुझे किसी मानसिक उत्तेजना व किसी भी खतरनाक शारीरिक व्यायाम को टालने तथा पूर्ण आराम करने का आदेश देने में सहमत है।
Who laboured under the tolerably widespread delusion that total strangers and chance acquaintances are hungry for the least detail of one's ailments and infirmities, their cause and cure. Who laboured under the, उसके अनुसार बिल्कुल जो अजनबी या अचानक परिचित लोग हुए हैं किसी की बीमारी या दुर्बलता के कारण और उपचार के विषय में जानने के लिए कम उत्साहित होते हैं। On the matter of diet they are not so much in agreement, he continued. वह कंटिन्यूड जारी रखा उसने कहना कि on the matter of diet, जो खान पान के विषय में, डाइट मीन्स खान पान, खान पान के विषय में ज़्यादा सहमत नहीं है। नो नो नहीं, सेड मिसेस सेफल्टन, सेफल्टन ने कहा। In a voice which only replaced a yawn at the last moment, ऐसी आवाज़ में कहा जिसने अंत में उबासी का रूप लिया, यौन जम्भाई या उबासी का रूप ले लिया, लास्ट मोमेंट अंतिम क्षण में। Then she suddenly brightened into alert attention but not to what Frampton was saying. Then फिर she suddenly उसने अचानक, अचानक जो ब्राइटेंड इनटू अलर्ट अटेंशन, वह एकदम चौकस, अलर्ट अटेंशन, उसने ध्यान दिया परिचित लोगों के लिए। But not to what Frampton was saying, लेकिन फ्रैम्पटन ने क्या कहा उसने नहीं सुना। परंतु जो फ्रैम्पटन कह रहा था यह उसकी वजह से नहीं था कि उसका अकस्मात उसके एकाग्र ध्यान में एक चमक आ गई थी, ब्राइटेंड चमक आ गई थी, लेकिन वो फ्रैम्पटन के कहने से नहीं आई थी। Here there are at last she cried, वह चिल्लाई कि अंत में यहाँ हैं, देखो, just in time for tea, यह चाय का समय है। And don't they look as if they were muddy up to the eyes, कि चाय का समय है पर क्या वे आँखों तक कीचड़ से सने हुए दिखाई नहीं देते हैं, उसने विंडो की ओर देखते हुए कहा। Frampton shivered slightly, Frampton slightly हल्के से कांपने लगा। And turn toward the niece, और अब उसकी भतीजी की ओर मुड़ा। With a look intended to convey sympathetic comprehension, कि जो थोड़ी सहानुभूतिपूर्वक उसकी समझ थी, जो प्रदर्शित करने के लिए भतीजी की ओर मुड़ा कि मतलब वो क्या कह रही है, उसने उसे देखा और हल्का से कांपने लगा। The child was staring out through the open window with the dazed horror in her eyes. और उसकी भतीजी भी, बच्ची भी जो हॉरर, वह भी भय से, भय के उसके आँखों में भय था और वो भी खिड़की की साइड स्टेयरिंग कर रही थी, घूर रही थी, टकटकी लगाकर देख रही थी। In a chill shock of nameless fear Frampton swung round in his seat and looked in the same direction. Frampton एक अदृश्य ठंडे झटके के डर से फ्रैम्पटन अपनी सीट पर घूमा तथा उसी दिशा में देखने लगा। In the deepening twilight three figures were walking across the lawn towards the window. उसने देखा कि एक गहन डीपनिंग ट्विलाइट की गहन संध्या काल में तीन आकृतियाँ उत्थान में होते हुए खिड़की की ओर बढ़ रही थी। They all carried guns under their arms. उन सभी ने अपने हाथों में गन ले रखी थी, बंदूकें ले रखी थी। And one of them was additionally burdened with a white coat hung over his shoulder. और उनके पास जो एडिशनल बढ़ा हुआ जो बोझ था या वजन था, बर्डन था, वो एक वाइट कोट था जो उनके शोल्डर्स यानी कंधे पर रखा हुआ था। A tired brown spaniel kept close at their heels. और उनके हील्स या एड़ी या पैरों में एक स्पेनियल उनके ब्राउन भूरे रंग का थका हुआ कुत्ता था। Noiselessly they neared the house. बिना कोई आवाज़ किए वे घर के समीप थे। And then a hoarse young voice chanted out of the dusk, I say Bertie, why do you bound. तभी वहाँ से एक आवाज़ आई, पहुँचे और सायंकाल में एक कठोर युवा स्वर निकला कि मैं कहता हूँ बर्टी, तुम क्यों बंधी हुई हो। Why do you bound, तुम क्यों बंधी हुई हो। आई से बर्टी, मैं कहता हूँ Bertie. Frampton grabbed wildly at his stick and hat. Frampton ने ग्रैब्ड मीन्स झटपट पकड़ ली, ग्रैब्ड मीन्स झटपट पकड़ ली, वाइल्डली एट his stick अपनी छड़ को एंड हैट अपने टोप को। The hall door, the gravel drive and and the front gate were dimly noted stages in his headlong retreat. And the grave gravel means बजरी, कि बजरी से निर्मित पटरी व मुख्य दरवाज़ा उसके पीछे हटने के मार्ग की धुंधली अवस्थाएँ जो दिखा रहा था, वह उसकी ओर चल पड़ा। A cyclist coming along the road, एक साइकिलिस्ट, एक साइकिल वाला रोड के किनारे आ रहा था। To run into the hedge to avoid imminent collision, टक्कर लगने से बचने के लिए वह एक हेज, एक झाड़ी में छिप गया। Here we are my dear, हम यहाँ हैं मेरे प्रिय, said the wearer of the white mackintosh coming in through the window. खिड़की के से होकर आते हुए सफ़ेद कोट धारक ने कहा, वह कौन था जो हमारे अंदर आते ही बाहर चला गया? Who was that who bolted out as we come up, कि जो हमारे अंदर आते ही बाहर चला गया। अ मोस्ट एक्स्ट्राऑर्डिनरी मैन, एक बहुत ही असाधारण व्यक्ति। Mister Nuttel, said Mrs Sappleton. He could only talk about his illness, वह हमेशा केवल अपनी बीमारी के बारे में बातें करता है। And dashed off without a word of goodbye or apolo apology when you arrived, जब आप पहुँचे तो वह बिना किसी अलविदा और बिना किसी माफ़ी मांगे ही यहाँ से चला गया। One should think he had seen a ghost, शायद किसी ने सोचा होगा कि उसने एक भूत देखा है। I expect it was the spaniel, मुझे उम्मीद है कि यह स्पेनियल होगा। सेड the नीस काल्मली, उसकी भतीजी ने शांतिपूर्वक कहा। He told me he had a horror of dogs, उसने मुझे बताया था कि वह कुत्तों से डरता है या उसे कुत्तों से भय लगता है। He was once haunted into a cemetery somewhere on the banks of the Ganges by a pack of dogs, कि he was once haunted, कि वह एक बार उसने बताया कि वह हॉन्टेड घेर लिया गया था सिमेट्री एक कब्रिस्तान में, समवेयर कहीं पर, bank of the Ganga, Ganga के किनारे, by a packs of dog, कुत्तों के झुंड के द्वारा उसको घेर लिया गया था। And had to spend the night in a newly dug grave with the creatures snarling and grinning and foaming just above him, और उसे स्पेंड the night, उसके रात व्यतीत करनी पड़ी थी न्यूली डग ग्रेव, नई खुदी हुई कब्र में उसको पूरी रात व्यतीत करनी पड़ी थी।
क्रीचर्स स्नार्लिंग एंड ग्रीनिंग, गुर्राते हुए, चिल्लाते हुए और गुर्राते हुए, एंड फोमिंग आउट, मुँह से झाग निकालते हुए कुत्तों के साथ। Enough to make anyone lose their nerve, कि जो इनफ पर्याप्त होता है किसी भी व्यक्ति को घबरा देने के लिए। Romance at short notice was her speciality. Romance at short notice कि इस कम कम समय में बात को बढ़ा चढ़ा के कहना उसी की विशिष्टता है। Your chapter is completed. Okay students, thank you, take care.